उत्तरप्रदेश के जोनपुर के रैदासपुर गाउं में बाइक सवार बदमाशों की गोली से सपानेता की पत्नी घायल हो गई जिलासपताल में प्रारंबिक उप्चार के दोरान उन्हें वारानसी रेफर कर दिया गया है गटना के पीछे चुनावी रंजिश को कारण बताय जा रहा है पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है रैदासपुर गाउं निवासी चंदर प्रकाश यादव चंदू सपा के बूथ प्रभारी है बुधवार की रात करीब साड़े नौ बजे वह अपने दर्वाजे पर बैठकर खाना खा रहे थे उसी वक्त एक बाइक पर सवार दो बदमाश पहुँचे बाइक पर पीछे बैठे बदमाश ने चंदू को लक्ष कर गोली चला दी खत्रे को भाब कर चंदू चारपाई पर जुख गए जिससे उनके ठीक पीछे बैठी उनकी पत्नी मनीशा 35 वर्षय के कंदे पर गोली लग गई गोली चलने की आवाज सुनते ही परिवार के लोगों ने शोर मचाय तो बदमाश फरार हो गए गायल मनीशा को लेकर परिजन जिला अस्पताल पहुंचे वहाँ उनकी हालत गंभीर देख डॉक्टर ने उन्हें वारानसी रेफर कर दिया गटना की सुचना मिलते ही सपा प्रत्याशी लकी यादव के भाई ओम यादव समेथ पार्टी के कई कार्यकरता अस्पताल पहुंच गए गटना की वज़े चुनावी रंजिश बताई जा रही है एसपी ग्रामीन त्रिभुहन सिंग ने बताया कि गोली लगने से महिला के घायल होने की सूचना मिली है पीडित के ओर से अभी कोई तहरीर नहीं मिली है पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है जौनपुर से सम्वाद दातक कमलेश मौर्या की रिपोर्ट प्रश्वाद ने बात दूए खाना खाने जा रहा था मेरी पत्ति मुझे खाना दे रहे था इसके बात आंद इस पर मेरे रूप फायर हो में राजू पहचाना पिंटू पहचाना एक लोगोटूम तो मैं पहचाना तो यह सर्री है क्यों क्या वजाता चुनाम सर्जी से को सिलिंडर तरफ चल लिए थे हम साइकल तरफ चल देख जिससे अम लोग समाझ बादी थे बस उसी के लिए के वह विए तो आज क्या वहाथ है आज पतो ही कलो चल चलिन दिये थे कि दो दिन के अधर मार देंगे आद रूफ असरों क मेरी पत्ती मुझे खाना दे रही थी अच्छा अच्छा नहीं है वहाँ कोई राता नहीं है चन्द सेखर आद उचरह चरही ज़िए आज़ी लेटेश गपरेपाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें है नहीं है है नहीं है अच्छा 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 कर दो कर दो कर दो कर दो झाल